तो और मेरे भाइयों, यकीन है कि आप मुझे भूले नहीं होगे, लगभग बीस दिन हो गए वीडियो डाले हुए। लेकिन यार आज हम एक बहुत ही बड़ी प्रॉब्लम के बारे में बात करेंगे जो हमारी ह्यूमैनिटी के लिए सॉल्व करना बहुत ही बहुत ही बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अदरवाइज इन फ्यूचर ये बहुत ही बड़ी प्रॉब्लम बनने वाला है। और जैसे कि यार हमारे इलॉन भैया कहते हैं कि हर एक प्रॉब्लम में एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है, तो इस आइडिया में भी एक बहुत ही बड़ी अपॉर्चुनिटी है। मतलब इस प्रॉब्लम में भी एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है जिसमें हम देखेंगे कि हम अपना एक बिलियन डॉलर startup आइडिया कैसे बना सकते हैं। तो चलो यार जल्दी से स्टार्ट करते हैं। तो जिस प्रॉब्लम की मैं बात कर रहा हूँ वो है plastic की प्रॉब्लम। और दोस्तों हम सबको पता है कि जिस तरीके से हम plastic को मैन्युफैक्चर कर रहे हैं, इन फ्यूचर ये हमारी बहुत ही गंदे तरीके से लेने वाला है। लेकिन फिर भी यार हम अपनी आदतों से बाज नहीं आते, क्योंकि आप plastic बहुत ज़्यादा चीप है, ट्रांसपेरेंट है, टफ है, ड्यूरेबल है, बहुत ज़्यादा ईजी टू यूज़ है। और यही कारण है कि हम बहुत ही हाई अमाउंट में plastic को यूज़ करते हैं, जिसने इस पूरी plastic मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री को चार सौ अस्सी बिलियन डॉलर की बना दी है। और अगर ऐसी हम मैन्युफैक्चर करते रहे तो दो हज़ार अट्ठाईस तक ये पूरी इंडस्ट्री छह सौ तीस बिलियन डॉलर की होने वाली है। लेकिन यार जैसा कि हमें पता है कि हर एक पावर के साथ एक बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी आती है, और यही हमारे plastic के साथ है, क्योंकि plastic के जितने ज़्यादा एडवांटेज है उतनी ही ज़्यादा डिसएडवांटेज भी है। और अब मैं plastic के डिसएडवांटेज पे आपको लेक्चर नहीं देने वाला। हम सबको पता है, हम बचपन से ही पढ़ते आ रहे हैं कि plastic हमारे एनवायरनमेंट के लिए कितना ज़्यादा डेंजर है, कितने ज़्यादा pollution होते हैं, बहुत ज़्यादा हमें सब कुछ पता है और ये सारी प्रॉब्लम्स के बारे में हमें पता है। तो यार मैंने सोचा जब इतनी बड़ी मार्केट है, इतनी बड़ी अपॉर्चुनिटी है, इतनी बड़ी प्रॉब्लम है, तो यार क्यों ना इसे सॉल्व किया जाए। तो इससे रिलेटेड मैंने तीन आइडियाज लिखे हैं जो मुझे लगता है आपकी बहुत ज्यादा हेल्प कर सकते हैं एक बहुत ही कमाल का बिलियन डॉलर startup आइडिया सोचने में। तो दोस्तों जल्दी से स्टार्ट करते हैं अपने पहले आइडिया पे, जिसपे मैंने रखा है एनवी ग्रीन को। इस आइडिया को बताने से पहले यार मैं थोड़ा आपको ज्ञान देना चाहूंगा। देखो यार, किसी भी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के दो तरीके होते हैं, या तो यार हम प्रॉब्लम को ही खत्म कर दें या फिर हम प्रॉब्लम की जड़ को ही खत्म कर दें। और ये दोनों ही डिफरेंट डिफरेंट सॉल्यूशन है। जैसे कि मेरे घर में बहुत ज्यादा मच्छर है, तो या तो मैं हाथ से मारूंगा जो सबसे चूतिया लोग करेंगे, या फिर मैं ऑल आउट लगा दूंगा, या फिर मैं मोर्टिन लगा दूंगा। अगर मुझे बहुत जल्दी रिजल्ट चाहिए तो मैं इंस्टेंट कार्ड जला दूंगा। लेकिन ये सारे ही सॉल्यूशन प्रॉब्लम को खत्म कर रहे हैं। लेकिन अगर मैं दूसरा तरीका यूज करता हूँ जिसमें मैं प्रॉब्लम की पहले जड़ को खोजता हूँ कि आखिर ये मच्छर आ क्यों रहे हैं, फिर मुझे पता चलता है कि मेरे घर में बहुत ज़्यादा गंदा इसलिए मच्छर उपज रहे हैं, बहुत सारे मच्छर हो रहे हैं। तो मैं क्या करूँगा कि अपने पूरे घर में साफ सफाई कर दूंगा। साफ सफाई करने से मच्छर भी अपने आप खत्म हो जाएंगे और दोबारा मच्छर आएंगे भी नहीं। तो ये दूसरा तरीका होता है कि प्रॉब्लम की जड़ को ही खत्म कर देना। पहले ये पता लगाना कि प्रॉब्लम हो क्यों रही है और फिर उस प्रॉब्लम की जड़ को ही खत्म कर देना। अगर मैं बस हाथ से मच्छर मारूंगा, ऑल आउट लगाऊंगा, तो बस थोड़े समय के लिए मुझे प्रॉब्लम से राहत मिलेगी और फिर वही प्रॉब्लम बढ़ती चली जाएगी। तो दोनों ही डिफरेंट डिफरेंट टाइप के सॉल्यूशन है। और इसी तरीके से ये हमें पता करना पड़ेगा कि आखिर हम plastic की प्रॉब्लम को कैसे खत्म कर सकते हैं। और जब हम उसके जड़ तक पहुंचेंगे तो हमें ये पता लगेगा कि हम plastic की प्रॉब्लम को जब तक खत्म नहीं कर सकते जब तक कि हम plastic का कोई दूसरा अल्टरनेटिव ना ढूंढ लें जो पूरे तरीके से बायोडिग्रेडेबल हो और जो हमारे एनवायरनमेंट को बिल्कुल भी इफेक्ट ना करे। क्योंकि यार हम हर साल तीन सौ मिलियन टन से भी ज़्यादा plastic को मैन्युफैक्चर करते हैं और हम पूरे तरीके से plastic में डूब चुके हैं। हम हमारी लगभग मतलब आधी से भी मतलब बहुत सारी चीज़ें plastic से ही बनती है, चाहे वो इंजेक्शन हो, चाहे वो कुर्सी हो, चाहे वो कूलर हो, चाहे आ, पंखा हो, मतलब बहुत सारी चीज़ें हम plastic से ही मैन्युफैक्चर करते हैं। लगभग हम हर साल जितना plastic बनाते हैं उसमें से सिर्फ नाइन परसेंट ही plastic को रिसाइकल कर पाते हैं और बाकी सब हम ओशन में या फिर इधर उधर फेंक देते हैं। रोड पर फेंकते हैं तो गाय एनिमल्स खा के मरने लगते हैं और समुद्र में फेंकते हैं तो भाई वहाँ की मछलियाँ मतलब डैमेज होने लगती है, वो खाती हैं, फिर बीमार पड़ जाती हैं, फिर मर जाती हैं, मतलब उनकी भी ज़िंदगी हम झंड कर दें। और आपको एक मस्त चीज़ बताता हूँ कि plastic को डीकम्पोज होने में लगभग पाँच सौ से हज़ार साल लग जाते हैं। तो आप समझ सकते हैं कितनी बड़ी प्रॉब्लम है अगर हम यूं ही plastic को फेंक देते हैं। लेकिन कहते हैं ना यार, हर एक प्रॉब्लम का सॉल्यूशन होता है, तो इसी plastic की प्रॉब्लम का सॉल्यूशन कर्नाटक के एक एंटरप्रेन्योर ने दिया है, जिन्होंने हंड्रेड परसेंट ऑर्गेनिक बायोडिग्रेडेबल और इको फ्रेंडली plastic इन्वेंट की है, जो कि plastic की ही तरह ट्रांसपेरेंट है, ड्यूरेबल है, टफ है और बहुत ज़्यादा ईजी टू यूज है और plastic से थर्टी फाइव परसेंट ज़्यादा चीप है, जो कि हंड्रेड परसेंट वेजिटेबल और फ्रूट से बना हुआ है, जिसमें पोटैटो, बनाना और कॉर्न जैसे इंग्रेडिएंट्स यूज किए गए हैं। तो बहुत ही ज़्यादा कमाल का इनका इन्वेंशन है। आप चाहो तो इनकी plastic को खा भी सकते हो क्योंकि ये हंड्रेड परसेंट वेजिटेबल से बने हैं, पूरे तरीके से ऑर्गेनिक है। आप इसे अगर रोड पे भी फेंक दोगे ना तो ये छः महीने बाद अपने आप ही डिसॉल्व हो जाएंगे और आप इसे खा भी सकते हो, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। और सबसे मस्त बात है कि अगर आप इसे गर्म पानी में डालोगे तो ये सिर्फ पंद्रह सेकंड में ही पूरे तरीके से डिसॉल्व हो सकता है और आप उस पानी को पी भी सकते हो। तो इससे कोई भी बिल्कुल भी pollution नहीं होगा। बहुत ही कमाल का स्टार्टअप है जिसका नाम है एनवी ग्रीन। लेकिन कहते हैं ना यार, हर एक सफलता के पीछे बहुत बड़ी मेहनत लगी रहती है। तो इस स्टार्टअप के फाउंडर को इस तरीके की plastic को इन्वेंट करने में लगभग चार साल की रिसर्च करनी पड़ी और ये स्टार्टअप दो हज़ार सोलह के करीब आ, आ, स्टार्ट हुआ था, लेकिन इस पर काम ये दो हज़ार बारह से ही करना स्टार्ट कर चुके थे। तो यार मुझे तो इनका स्टार्टअप बहुत ज़्यादा माइंड माइंड ब्लोइंग लगा, जो हमारी एनवायरनमेंट को बहुत ज़्यादा बेनिफिट देगा। आपको ये आइडिया कैसा लगा मुझे नीचे लाइक करके बताना, मतलब लाइक या कमेंट करके बताना। तो दोस्तों जो हमारा दूसरा टाइप का स्टार्टअप है वो है plastic को रिसाइकल करना। दोस्तों जब से हमने उन्नीस सौ पचास में पहली बार इंसानों ने plastic को इन्वेंट किया है, उस समय से दो हज़ार इक्कीस तक हम आठ पॉइंट तीन बिलियन मैट्रिक टन plastic को मैन्युफैक्चर कर चुके हैं, जो सच में बहुत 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 ज्यादा है। और ये plastic जो हम इतने सालों से बनाते आ रहे हैं उसका रिसाइकल करना भी हमारे एनवायरनमेंट के लिए बहुत बहुत ज्यादा जरूरी है। और जो यार सबसे मस्त बात है, इस पूरी plastic Recycling की जो इंडस्ट्री है ये अड़तालीस बिलियन डॉलर की है, जो लगभग हर साल सात परसेंट से इंक्रीज हो रही है, मतलब हर साल सात परसेंट से इंक्रीज हो रही है। तो आप समझ सकते हैं कि इस पूरी इंडस्ट्री में भी बहुत ज्यादा पोटेंशियल है।
plastic recycling वाले इंडस्ट्री में। आप चाहो तो आप plastic को बहुत तरीकों से रिसाइकल कर सकते हो। आप चाहो तो plastic रोड बना सकते हो, आप चाहो तो plastic के ब्रिक्स मतलब ईंट बना सकते हो, आप चाहो तो plastic के plastic की हेल्प से फ्यूल बना सकते हो। तो मतलब समझ सकते हो कि plastic को रिसाइकल करके भी हम बहुत ही कमाल का स्टार्टअप बना सकते हैं। और बेशक ये सारी चीज़ें मैं आपको नहीं बताऊंगा कि ये सारी चीज़ें होती कैसी हैं। आप चाहो तो सिंपल से इंटरनेट पे सर्च करके भी ये पता लगा सकते हो कि plastic से कैसे फ्यूल बनाना है, कैसे ब्रिक्स बनानी है, कैसे रोड बनानी है, और बहुत सारी चीज़ें आप plastic को रिसाइकल करके कर सकते हो और बहुत ही कमाल के एक स्टार्टअप आइडिया सोच सकते हो। ये पूरे तरीके से आप पे डिपेंड करता है कि आप इस plastic रिसाइकलिंग पूरी इंडस्ट्री को किस तरीके से फाउंड करते हो, किस तरीके से बनाते हो, किस तरीके से अपने यूनिक दिमाग को लगा के कुछ यूनिक बनाते हो। कुछ ज़्यादा ही मैंने बक बक कर दिया, लेकिन इसमें बहुत ज़्यादा पोटेंशियल है क्योंकि plastic को रिसाइकल करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है हमारे एनवायरनमेंट के लिए। तो दोस्तों अब बात करते हैं अपने थर्ड स्टार्टअप आइडिया के ऊपर जो कि ओशन से रिलेटेड है। तो यार मैंने आपको बताया था कि हम जितना भी plastic मैन्युफैक्चर करते हैं नाइन परसेंट ही रिसाइकल करते हैं और आधे से ज़्यादा plastic हम नदियाँ, तालाब या फिर ओशन में फेंक देते हैं। और लगभग आप समझ लो कि ये इतना ज़्यादा plastic है कि लगभग हर एक मिनट में एक ट्रक हम अपने समुद्र में फेंक रहे हैं, मतलब ओशन में फेंक रहे हैं। लगभग आपको ये जान के हैरानी होगी कि दो हज़ार पचास तक समुद्र में मछलियों से ज़्यादा plastic तैर रहे होंगे। और यार ये सच में बहुत ज़्यादा बेकार बात है क्योंकि जब मछलियाँ plastic खाएंगी और हम उन मछलियों को खाएंगे तो वो plastic जो मछलियाँ खा रही है वो हमारी बॉडी में भी आ जाएगा। ये सिंपल सा सप्लाई चेन है जो आप नाइन्थ में आपने पढ़ा ही होगा। तो बहुत सारे स्टार्टअप इस प्रोजेक्ट पे साफ आ, काम कर रहे हैं कि हम अपने ओशन, तालाब, नदियों को कैसे साफ कर सकते हैं। लेकिन जो एक स्टार्टअप मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया क्योंकि बाकी सारे स्टार्टअप में बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट हो रही थी, लेकिन इस स्टार्टअप को करने के लिए आपको बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत नहीं होगी। तो इस स्टार्टअप का नाम है सीबिन प्रोजेक्ट और ये दो हज़ार पंद्रह के करीब फाउंड हुआ था और लगभग साढ़े सात करोड़ की फंडिंग रेस कर चुका है। तो इन्होंने एक ऐसी टेक्नोलॉजी डेवलप की है जो कि सी डस्टबिन है। जैसे घर में हम डस्टबिन रखते हैं वो उसी तरीके से एक सी डस्टबिन है। तो उन्होंने उस डस्टबिन को इस तरीके से बनाया कि उसके नीचे वैक्यूम है। जब वैक्यूम पानी को खींचता है तो जो भी आसपास का एरिया वाला पानी होता है उस वैक्यूम के अंदर जाता है और जो पानी उसके अंदर जाता है अगर उसके साथ plastic भी आता है तो उस plastic को वो स्टोर कर लेता है और पानी दूसरे साइड से फिल्टर होके निकल जाता है। तो आप समझ सकते हैं कि अगर हम इन्हें अपनी नदियों में लगाएंगे इस डस्टबिन को, तो जो वैक्यूम होगा जब हम नदी के पानी को खींचेगा तो जो उसके साथ plastic या जो भी गंदा होगा वो फिल्टर हो जाएगा, मतलब पानी फिल्टर हो जाएगा और वो उस डस्टबिन में स्टोर हो जाएगा जिसे हम बाद में लेकर फेंक सकते हैं। तो ये एक बहुत ही अच्छा तरीका है कि हम अपनी नदियों, तालाब को फिल्टर कर सकते हैं। क्योंकि यार जो हम हिंदू धर्म है इसमें मैंने देखा है कि भगवान के नाम पे, मतलब मेरे घर में भी होता है कि जो भी भगवान की चीज़ होती है हम उसे नदियाँ या तालाब में फेंक देते हैं। तो इस तरीके से हमारा तालाब बहुत ज़्यादा गंदा हो सकता है और ये आइडिया मुझे लगता है कि बहुत ज़्यादा हेल्प कर सकता है कि हम अपनी नदी या तालाब को साफ कर सकते हैं। तो यार ये आइडिया मुझे सच में बहुत ज़्यादा पसंद आया था सी डस्टबिन वाला, कि हम नदियों में मतलब तालाबों में ये डस्टबिन लगाएं।
और अपनी नदी को क्लीन करें, क्योंकि बाद में नदी का पानी तो समुद्र में पहुंच जाता है। और यार जब मैंने बहुत सारे स्टार्टअप पढ़े तो मुझे एक चीज़ सारे स्टार्टअप फाउंडर में जो कॉमन लगी कि इन्होंने जब प्रॉब्लम को देखा तो एक बहुत ही छोटा बेबी स्टेप लिया था और वो बेबी स्टेप करते करते आज ये इतना बड़ा सक्सेसफुल स्टार्टअप रन कर रहे हैं। तो अगर आपको कोई भी ऐसी प्रॉब्लम दिख रही है तो आप उसका एक छोटा सा भी स्टेप ले सकते हो तो ज़रूर लेना, क्योंकि स्टार्टिंग भले ही आप छोटे से करो लेकिन आने वाले समय में वो चीज़ बहुत ज़्यादा बड़ी हो जाती है। तो ये मत सोचो कि आप बहुत छोटे से शुरुआत कर रहे हो, ये सोचो कि आगे जाकर वो बहुत बड़ी चीज़ होने वाली है। तो यही तीन प्रॉब्लम्स थी जो मैं आपको बताना चाहता था। अगर आप इसे सॉल्व कर सकते हो अपने यूनिक वे में तो आप एक बहुत बड़ा बिलियन डॉलर स्टार्टअप भी क्रिएट कर सकते हो। और मुझे लगता है कि ये वीडियो बहुत ज़्यादा लोगों की हेल्प करेगी, तो प्लीज़ इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करना, क्योंकि इससे मेरी भी हेल्प हो जाएगी। और आप बताना कि आपको ये वीडियो कैसी लगी, कमेंट कर देना। और आपको स्टार्टअप आइडिया चाहिए तो पूरी एक प्लेलिस्ट बना रखी है, लगभग बहुत सारे स्टार्टअप आइडिया मैंने आपके साथ शेयर कर रखा है। मैं चाहता हूँ कि यार दुनिया बदल दे हम मिलकर, और ज़रूर बदलेंगे। अब मिलते हैं अगली वीडियो में।